प्रेंड्स आप देख रहे हैं भव्या हेल्थ केर तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मिल सके हमारी वीडिय सबसे पहले हलो एब्रीवन वेलकम तु भव्या हेल्थ केर और मैं हूँ आपकी दोस्त भव्या तो दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगी बालों की मीन्स हम कुछ हेयर केयर चिप्स आपको बताएंगे आपको भी अकर अपने बालों को सुंदर लंबा और उने ट चकर में अपने बालों में ओईलिंग नहीं करती और बालों में अगर आप तेल नहीं लगाते इससे आपको पांच तरह के नुकसान हो सकते हैं तो इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही नुकसानों के बारे में बतारे जा रहे हैं जिससे कि आप गंजे भी हो सकते हैं तो चली प्रिस्टार्ट करते हमारे इस वीडियो को आपके दुकानों के बाहर बड़े बड़े बोर्ट पर लिखा हुआ देखा होगा कि फैशन के इस दौर में गारेंटी की इच्छा ना करें ये बात 100% सही है क्योंकि कोई भी चीज इस वक्त में टिकाव नहीं है ये बात आपकी हेर स्टारल से लेकर आपकी सेहत पर भी लागु होती है मौजूदा वक्त में बालो के स्टारल को लेकर लोगों में टेजी से क्रेस बड़ा है जिसकी वज़ा से लोगों ने बालो पर अजीब अजीब से एक्सपैरिमेंट करने शुरू कर दी है यही वज़ा है कि लोग गंजेपन का शिकार हो रहे हैं गंजेपन की वज़ा में से एक बालो पर तेल ना लगाना भी है आईए आपको इस वीडियो में बताते हैं कि बालो पर तेल ना लगाने से होने वाले ऐसी नुकसान के बारे में जो आपको हैरान कर देंगे नम्बर वन रूखे बाल बालों पर तेल ना लगाने से बाल रूखे होने शुरू हो जाते हैं और बालों के रूखे होने से बाल कमजोर हो जाते हैं बाल कमजोर होने की वज़ा से टूटने शुरू हो जाते हैं और आप गंजेपन के एक कदम करीब पहुच जाते हैं इसलिए बालों पर तेल लगाना ना भूलें क्योंकि रूखे बाल जड़ों को कमजोर करने का काम करते हैं मौजूदा वक्त में बालों को स्ट्राइल देने के लिए तेल लगाने से मना किया जाता है और क्रीम, जेल या फिर वेक्स का इस्तमाल किया जाता है ये सबी चीजें ना सर्फ बालों की नमी चीनने का काम करती हैं बलकि बालों में जरूरी पोशन भी नहीं पहुचाती है इस वज़ा से बाल कमजोर होना शुरू हो जाते हैं नम्बो थ्री खुजली होना बालों पर जो लोग तेल नहीं लगाते हैं उन्हें अक्सर बालों और स्कैल्प में खुजली होने की परिशानी रहती है इसके अलावा बहुत से लोगों को बालों में दाने भी हो जाते हैं बालो में दाने होने की वज़े से बहुत से लोगों को गंजा भी होना पड़ता है इसलिए बालो पर तेल लगाना ना भोले नम्मो फोर डैंडर्फ होना वे लोग जो बालो पर तेल नहीं लगाते हैं उनकी स्कैल्प यानि की जड़े रूखी हो जाती है और बालो पर पप्री जमा होने लगती है ये पप्री आगे चलकर डैंडर्फ का रूख ले लेती है और आगे चलकर आप गंजे पन का शिकार हो जाते हैं इसलिए बालो पर तेल लगाना ना भूले नम्मो फाइव तूटते बाल बालों पर तेल ना लगाने की वज़ा से बालों को जरूरी पोशन नहीं मिल पाता है और बाल तूटना शुरू हो जाते हैं तूटते बाल आगे चलकर गंजे पन की और ले जाते हैं इसलिए बालो को जरूरी पोशन देने के लिए बालो की तेल से मालिश करना ना भूलें दोस्तो आज की इस वीडियो में हमने जाना कि बालो में अगर आप तेल नहीं लगाएंगे तो बालो को पोशन बिलकुल नहीं मिलेगा और इससे आपके हेर बिल्कुल डामेज हो जाएंगे तो ओली हमारे बालों के लिए कितनी इंपोर्टेंट है इस वीडियो में हमने आपको बताया है और क्या-क्या नुकसान आपको फेस करने पर सकते हैं अगर आप अपने बालों में ओल नहीं लगाएंगे ऐसी ओर वीडियो देखने के लिए आप में चैनल भव्याहल्थ को सब्स्क्राइब करें और कुछ भी कमेंट आपको करना है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं तिल देन, बी हल्दी, बी हैपी and बी फैट